Hey what's up guys, welcome to the complete web development course, जहां पर हम H T M L, C S S और Javascript के कंसेप्ट को बिगिनर से लेकर एडवांस लेवल तक पढ़ रहे हैं। आज हम बात करने वाले हैं C S S के अंदर selectors के बारे में, और ये हमारी प्लेलिस्ट है जिसको जाके आपको बुकमार्क कर लेना है। इस पर हमारी डेली वीडियोस आ रही हैं, तो जाके कोडिंग शटल चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आइकन ऑन कर लेना, सो that आप कोई भी वीडियो की नोटिफिकेशन मिस ना कर दो। हमने लास्ट वीडियो में समझा था कि किस तरीके से आप H T M L और C S S को कनेक्ट कर सकते हो। हमने इंटरनल, एक्सटर्नल और इनलाइन C S S के बारे में समझा था। आज मैं यहाँ पर रिस्ट्रक्चरिंग करने वाला हूँ हमारे कोड की। तो बेसिकली मैं चाहता हूँ कि हर टॉपिक जो हम पढ़ें वो हमारे लर्न C S S के अंदर डिफरेंट डिफरेंट फोल्डर्स में आ जाए। तो उसके लिए मैं यहाँ पर एक फोल्डर बनाऊंगा एंड गोइंग फॉरवर्ड हम इसी प्रैक्टिस को फॉलो कर रहे होंगे। जब भी हम कोई मिनी प्रोजेक्ट बना रहे होंगे तो उसके लिए भी हम एक नया फोल्डर बनाएंगे। तो अभी ये वाला जो प्रोजेक्ट है इसको मैं डाल दूंगा हमारे इंट्रोडक्शन के अंदर, तो इसका नाम रख देता हूँ वन इंट्रोडक्शन। ये सारा का सारा कोड आपको अवेलेबल है, नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिला हुआ है। एंड then मैं इस सबको लूँगा, इन सबको मैं डाल दूंगा इंट्रोडक्शन के अंदर, मूव टू इंट्रोडक्शन। तो ये हमारा इंट्रोडक्शन हो गया। एंड then ये दूसरा है selectors, इसका मैं नाम चेंज कर देता हूँ। इसके अंदर आज वाला कोड होगा सारा का सारा, तो टू selectors, और इसके अंदर हमारी index dot H T M L होगी। एंड then इसके अंदर हमारी एक C S S file भी होगी, मैं इसी फोल्डर में रख देता हूँ इसको style dot C S S, इस तरीके से, ठीक है। तो आपको यहाँ पर नंबर वाइज टॉपिक्स मिलते रहेंगे सारे के सारे। और यहाँ पर ये कह रहा है can not get learn C S S index dot H T M L, उसको मिलेगा भी नहीं क्योंकि वो अब अपने इंट्रोडक्शन वाले फोल्डर में डाल दिया। तो हम इसको क्लोज कर देंगे। हम अभी फिलहाल के लिए अपने इस वाले index dot H T M L को ओपन करेंगे, ओपन विद लाइव सर्वर। तो ये हमें यहाँ पर दिख रहा है, इसको लिख देते हैं selectors in H H T M L. And then यहाँ पर बॉडी के अंदर मैं एक थोड़ा सा एच टी एम एल यहाँ पर कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ, तो कमांड सी कमांड we. तो ये बहुत बेसिक एच टी एम एल है, मैं इसको मिनिमाइज करके आपको समझाता हूँ एच टी एम एल में हो क्या रहा है। यहाँ पर बेसिकली एक हेडर सेक्शन है जिसके अंदर एक एच वन के अंदर लिखा हुआ है मैंने selectors in H T M L, and then एक मेन सेक्शन है जिसके अंदर डिफरेंट डिफरेंट आर्टिकल्स हैं। हर आर्टिकल के अंदर एक एच टू है और एक पी टैग है, हर आर्टिकल के अंदर एच टू और पी टैग है। तो इस तरीके से ये हमारे सिमेंटिक टैग्स का यूज़ किया हुआ है। अगर आपको ये सिमेंटिक टैग समझ में नहीं आ रहे हैं तो हमने एक ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, आप वो जाके चेकआउट कर सकते हैं, वहाँ पर ये सिमेंटिक टैग्स आपको समझ में आ जाएंगे। आज हम इन्हीं के ऊपर यूज़ करने वाले हैं अपनी C S S का। तो ये हमारी style dot C S S है, इसको हमें लिंक करना ज़रूरी है पहले, तो हम यहाँ पर लिंक करने के लिए यूज़ करेंगे लिंक element का, which is link. And then आप यहाँ पे चूज़ कर सकते हो लिंक C S S, जिससे कि रिलेशनशिप स्टाइल शीट अपने आप बन जाएगा। एंड then ये H R F style dot C S S अपने आप हो गया। तो इससे हमारा ये style dot C S S से कनेक्ट हो गया। इसके अंदर अगर हमें टेक्स्ट चेंज करना है सबका, तो सपोज करो मैं चाहता हूँ पूरी की पूरी बॉडी के अंदर जितना भी फॉन्ट है उसका फॉन्ट साइज थोड़ा सा इंक्रीज हो जाए, सो that थोड़ा अच्छे से हमें ये दिखाई दे। तो let's make it twenty four pixel. इसके बारे में हम अच्छे से समझ रहे होंगे किस तरीके से हमारे फॉन्ट साइज काम करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट फॉन्ट के अंदर क्या क्या एट्रीब्यूट्स होते हैं जिनसे हम उनको ब्यूटीफुल बना सकते हैं। बट वो सब आएगा आने वाली वीडियोस के अंदर। अभी फिलहाल के लिए हमारा यहाँ पर फॉन्ट साइज इंक्रीज हो गया, तो हमें अच्छे से अब दिख रहा होगा।
तो ये हमारा बेसिक सेटअप तैयार है। अब जरा हम बात करते हैं selectors की इन CSS. हमारी स्लाइड्स के अंदर वापस जाते हैं तो टाइप्स ऑफ सेलेक्टर की बात करते हैं, कितने टाइप के selectors होते हैं। तो एक सेलेक्टर तो हमने ऑलरेडी देख लिया है, element सेलेक्टर। हमने लास्ट वीडियो में देखा था किस तरीके से आप लोग एलिमेंट्स को डिफरेंट डिफरेंट प्रॉपर्टी दे सकते हो, तो वो हमने element सेलेक्टर देखा था, उसको हम दोबारा से देख रहे होंगे। इसके अलावा हमारे पास होता है class selector and then I D selector. तीनों को एक एक करके देखते हैं। तो उसके लिए मैं यहाँ पर इन सबको id दे देता हूँ। तो इस आर्टिकल को मैं id देता हूँ, id let's say first, इसको हम id देते हैं second and so on. I D को हम यूज़ ऑलरेडी कर चुके हैं एक बार, जब हमने देखा था डिफरेंट डिफरेंट सेक्शंस में जंप करने के लिए लिंक्स के अंदर, तो हम डिफरेंट डिफरेंट सेक्शंस में जंप कर रहे थे id की हेल्प से। लेकिन id की हेल्प से आप लोग और भी चीज़ें कर सकते हो, जैसे CSS तो आप कर ही सकते हो। इसके अलावा Javascript के अंदर भी आप लोग किसी element को अगर टारगेट करना है तो आप id की हेल्प से उसे कर रहे होते हो। id की हेल्प से CSS को करना रिकमेंडेड नहीं होता। CSS को करने के लिए हम यूज़ करते हैं क्लासेस का, लेकिन हम पहले बात कर लेते हैं id की। तो I D equals to third, इस तरीके से हमने आईडीज़ बना दी हैं। अब हम यहाँ पर अपने स्टाइल में आएंगे और यहाँ पर हम इन्हें एक्सेस कर सकते हैं बाय id. तो इस तरीके से हम एक्सेस करेंगे। पहले हम लगाएंगे हैशटैग, then उसके बाद id का नाम, तो फर्स्ट। और इससे क्या होगा, सिर्फ हमारा फर्स्ट के अंदर जो भी होगा ना, सिर्फ वही टारगेट हो रहा है। तो फर्स्ट के अंदर ये पूरा आर्टिकल है, तो इस आर्टिकल के अंदर जितने भी element हैं ये सारे सारे टारगेट हो गए हैं अपने आप ही फर्स्ट की हेल्प से। तो अब हम यहाँ पर चीज़ें चेंज कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं चाहता हूँ कलर, तो यहाँ पर हम अपने आप ही फॉन्ट कलर चेंज हो जाएगा, let's call it red. तो आप देखोगे कि फर्स्ट वाले का कलर चेंज हो गया है, तो पूरे के पूरे फर्स्ट आर्टिकल कलर चेंज हो गया, ठीक है। तो फर्स्ट के अंदर जितनी भी चीज़ें थी, उसके अंदर जितने भी चिल्ड्रन थे, सभी ने वो वाली प्रॉपर्टी इनहेरिट कर ली है। तो आपने फर्स्ट के अंदर लगाया था, फर्स्ट के अंदर तो सिर्फ आर्टिकल था, लेकिन इसके अंदर जितने भी इसके चाइल्ड थे उन सब ने ये प्रॉपर्टी इनहेरिट कर ली। सिमिलरली हमने ये चीज़ देखी थी जब हमने बॉडी को फॉन्ट साइज दिया था ट्वेंटी फोर पिक्सल, तो बॉडी के अंदर जितने भी उसके चिल्ड्रन थे, which are header, H one, main, ये सारी सारी चीज़ें, इन सब ने ये वाली प्रॉपर्टी इनहेरिट कर लिया। तो इस तरीके से इनहेरिटेंस काम करता है CSS के अंदर। तो ये हमने दे दी फर्स्ट को ये वाली प्रॉपर्टी। इसके अलावा देखते हैं क्लासेस किस तरीके से काम करती हैं। तो class देने के लिए हमारे पास एट्रीब्यूट होता है class एट्रीब्यूट, और इसके अंदर आप लोग अपनी class डिफाइन कर सकते हो। Let's call it purple, इस तरीके से। तो जिस element के पास ये पर्पल class होगी उनके पास कुछ स्पेसिफिक स्टाइल आ जाएगा। तो class से अगर आप लोगों को रेफरेंस करना है अपने CSS के अंदर तो यूज़ करते हैं हम डॉट, उसके बाद class का नाम तो purple, and then curly braces के अंदर हम अपनी प्रॉपर्टीज डिफाइन करेंगे। तो मैं चाहता हूँ कि पर्पल class जितने भी के भी पास है उनका कलर हो जाए पर्पल। तो आप देखोगे क्योंकि मैंने सेकंड आर्टिकल को class दी थी पर्पल, इसी वजह से इसके अंदर जितने भी element है उन सब ने ये पर्पल वाली class को एक्सेस कर लिया है। पर्पल class देने से फ़ायदा क्या हुआ कि अब आप लोग एक ही class डिफरेंट डिफरेंट एलिमेंट्स के अंदर दे सकते हो। तो अगर आप लोग चाहते हो कि नीचे वाले दोनों आर्टिकल्स के अंदर सेम ही स्टाइल आए तो उसके लिए आप लोग इन दोनों को सेम class दे सकते हो, let's say class purple. तो इससे आप देखोगे कि मुझे कुछ और करना नहीं पड़ा, मेरा कोड भी रिपीट नहीं हुआ और अपने आप ही नीचे वाले आर्टिकल के अंदर भी सेम प्रॉपर्टी आ गई है। इससे फ़ायदा ये है कि अगर मैं एक class के अंदर बाद में कोई आगे चेंज कर देता हूँ, let's say यहाँ पे मैं डाल देता हूँ फॉन्ट फैमिली and let's say monospace. तो आप देखोगे इन दोनों के अंदर अपने आप ही मोनोस्पेस आ गया। मोनोस्पेस का मतलब कि हर एक लेटर सेम सेम स्पेस ले रहा है। फॉन्ट के बारे में हम अलग से एक वीडियो में पढ़ रहे होंगे जिसके अंदर हम डिफरेंट टाइप की फॉन्ट की प्रॉपर्टीज़ को पढ़ रहे होंगे। फॉन्ट एंड टेक्स्ट की प्रॉपर्टीज़ अलग अलग होती हैं, लेकिन आपको दिख रहा होगा कि किस तरीके से हमारी class काम कर रही है। तो हमने ये तीन selectors पढ़ लिए हैं। पहला है हमारा element सेलेक्टर, ये बॉडी था, ये हमारा element सेलेक्टर था। इसके अंदर आगे कुछ भी लगाने की जरूरत नहीं है, तो HTML समझ जाएगा कि मुझे कोई ना कोई ऐसा element ढूंढना है जिसका नाम बॉडी है। अगला होता है हमारे पास id selector. id के अंदर हम लोग हैशटैग लगाते हैं इस तरीके से और id देनी होती है। id एक डॉक्यूमेंट के अंदर, एक पेज के अंदर एक element की यूनिक id होनी चाहिए। उसके बाद हमारे पास होता है class selector. Class selector के लिए आप लगाते हो डॉट और उसके बाद उस class का नाम लिखते हो एंड then आप यहाँ पर दोबारा से CSS की प्रॉपर्टी यहाँ पर डिफाइन कर सकते हो। class और id के बारे में कुछ और भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स होते हैं, जरा वो भी समझ लेते हैं। तो इसके लिए हम आएंगे अपने स्लाइड्स के अंदर। यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है to select element with a specific class write a period followed by a class name. तो ये तो हमने देख लिया। सिमिलरली यहाँ पर id के लिए लिखा हुआ है to select an element with a specific I D write a hashtag character followed by the I D of the element. इसके अलावा class के अंदर लिखा हुआ है H T M L element can have more than one class. तो आप एक element को मोर देन वन क्लासेस भी दे सकते हो, लेकिन id हमेशा एक यूनिक होती है। यहाँ पर लिखा हुआ है the I D of an element is unique within a page, so the I D selector is used to select one unique element. ठीक है, तो आप डिफरेंट डिफरेंट क्लासेस दे सकते हो एक element को, और साथ ही साथ एक class दो element में भी जा सकती है। वहीं एक id सिर्फ एक ही element के पास होगी और एक element के पास एक से ज़्यादा id नहीं हो सकती। फॉर एग्जांपल आप लोग चाहते हो एक हाईलाइट class बनाना, तो उसके लिए हम बनाएंगे एक हाईलाइट class, हाईलाइट, और इस class के अंदर हम चीज़ों को हाईलाइट कर रहे होंगे, तो मैं उसके लिए बैकग्राउंड कलर दे रहा हूँ इसको let's say yellow, और इसके साथ मैं यहाँ पे कर रहा हूँ font weight let's say bold, bolder. अब यहाँ पर ये हाईलाइट class हम डिफरेंट और भी एलिमेंट्स को दे सकते हैं। जैसे मैंने इसको दी थी class पर्पल, मैं class पर्पल के साथ इसको दूसरी class और दे सकता हूँ। उसके लिए मुझे लगाना होगा स्पेस, स्पेस लगाना है, कॉमा वगैरह नहीं लगाना। स्पेस लगा के मैं दूसरी class का नाम लिख दूंगा which is highlight, highlight, और इसके बाद इसके अंदर हाईलाइट class की प्रॉपर्टीज भी आ गई हैं। देख रहे हो इस तरीके से हाईलाइट हो गया। तो एक element के अंदर दो क्लासेस हो गई, एक पर्पल class है, एक दिन हाईलाइट class है। तो अब ये पर्पल भी है एंड then highlight भी हो रहा है इस तरीके से। सिमिलरली अगर मैं चाहता हूँ कि हाईलाइट मैं इसको नहीं देना चाहता, मैं हाईलाइट सिर्फ इस पी को देना चाहता हूँ, तो उसके लिए मैं यूज़ करूँगा class and then class highlight इस तरीके से। तो अब सिर्फ मेरा पैराग्राफ हाईलाइट हो रहा है। इसके अलावा class या id दोनों का ही नाम एक नंबर से स्टार्ट नहीं हो सकता, तो मैं यहाँ पर ऐसे लिख सकता कि ऐसे थर्ड ऐसे करके मैं अगर लिखूंगा तो यह काम नहीं करेगा। मतलब मैं यहाँ पे लिख दूंगा अगर वन हाईलाइट एंड then मैं वन हाईलाइट को यहाँ पे एक्सेस करने का ट्राई करूँ तो ये पॉसिबल नहीं है। तो यहाँ पे मैं वापस कर देता हूँ हाईलाइट एंड then यहाँ भी वापस हाईलाइट, तो अब ये पैराग्राफ हाईलाइट हो गया। इसके अलावा आप यहाँ पर भी class दे दोगे, अगर किसी भी जगह पे अगर आप class दे दोगे हाईलाइट, तो वो वाली चीज़ अपने आप हाईलाइट हो जाएगी। तो हमें समझ में आ रहा होगा कि class का फायदा क्या है। तो class की हेल्प से आप लोग एक पर्टिकुलर प्रॉपर्टी एक element को दे सकते हो। मैंने यहाँ पे class का नाम रखा है हाईलाइट, तो इससे समझ में आ रहा है यूजर को भी, आपको भी समझ में आ रहा है, आपके बाद जो और भी काम करने के लिए आएगा इस कोड पर उसको भी समझ में आ रहा है कि ये class की हेल्प से आप लोग हाईलाइट कर पाते हो। तो जिस जिस element को आपको हाईलाइट करना है उसके अंदर आपको सिंपली आके हाईलाइट प्रॉपर्टी दे देनी है। सपोज करो मुझे आना है अपने पैराग्राफ के अंदर और बीच में किसी पार्ट को मुझे हाईलाइट करना है। फॉर एग्जाम्पल इस H T M L element वाले पार्ट को मुझे हाईलाइट करना है, तो उसके लिए मुझे इतने पार्ट को एक स्पैन में डालना होगा। तो इसके लिए मैं यूज़ करता हूँ स्पैन element, एंड then इस स्पैन के अंदर मैं H T M L element को डाल दूंगा इस तरीके से। और इससे हुआ क्या कि अब मैं स्पैन को पर्टिकुलर class दे सकता हूँ which is let's say highlight, तो सिर्फ इतना वाला पार्ट हाईलाइट हो जाएगा। तो इसकी हेल्प से आप लोग पूरे कोड के अंदर एक यूनिफॉर्मिटी रख सकते हो कि हाईलाइट करने के लिए हम किस टाइप की स्टाइलिंग को यूज़ कर रहे होंगे। और अगर बाद में आपको कभी चेंज करना है कि हाईलाइट के अंदर हम चाहते हैं कि भाई फॉन्ट स्टाइल जो है ना वो इटैलिक हो जाए, तो आप इस तरीके से पूरे के पूरे कोड के अंदर हाईलाइट वाले पार्ट को इटैलिसाइज भी कर सकते हो। तो class बनाने से आपका कोड होता है ड्राई कोड। ड्राई मतलब don't repeat yourself, इसका मतलब कम से कम कोड लिख के ज़्यादा से ज़्यादा एफिशिएंसी लाना अपने कोड के अंदर, वो होता है हमारा ड्राई कोड। तो हम यहाँ पर क्लासेस की हेल्प से अपने कोड को नॉन रिपीटेटिव बनाते हैं, जिससे कि कम एरर प्रोन होता है हमारा कोड और मेंटेन करना आसान होता है। इनके अलावा कुछ और भी selectors होते हैं हमारे पास। एक होता है हमारे पास Universal सेलेक्टर। इसके लिए हमें यूज़ करना होता है सिंपल स्टार सिंबल का। स्टार सिंबल से हमारे पूरे के पूरे HTML के अंदर जितनी भी एलिमेंट्स हैं सबको हम एक साथ एक्सेस कर सकते हैं और सबको एक साथ स्टाइलिंग दे सकते हैं। तो जरा देखते हैं Universal सेलेक्टर को। Universal सेलेक्टर को हम बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं कर रहे होते हैं, एक्चुअली कुछ बहुत ही स्पेसिफिक केसेज हैं जहाँ पर हम इसे यूज़ कर रहे होते हैं, तो आप इसे सबसे ऊपर लगा सकते हो यहाँ पर। एंड then star के बाद आप लगाओगे यहाँ पर कर्ली ब्रेसेस। इसका मतलब जितने भी एलिमेंट्स हैं सबको ये वाली प्रॉपर्टी दे दो। और वो प्रॉपर्टी क्या है, जैसे सपोज करो मैं यहाँ पे देना चाहता हूँ फॉन्ट फैमिली फैंटेसी, तो इससे आप देखोगे सारा का सारा फॉन्ट चेंज हो गया है, जितने भी एलिमेंट्स थे सबका फॉन्ट यहाँ पर चेंज हो गया है। तो इसने क्या किया, जितने भी फॉन्ट्स पॉसिबल थे सभी को इसने ये वाली चीज़ सेलेक्ट करवा दिया। तो इससे आप लोग फोर्स कर रहे होते हो एक पर्टिकुलर प्रॉपर्टी अपने सारे सारे एलिमेंट्स के ऊपर। अगर आपको चेक करना है कि मैंने कौन कौन सी प्रॉपर्टी कहाँ कहाँ पर सेट करी है, तो आप समझ सकते हो यहाँ पर डेवलपर टूल्स में जाके, क्योंकि यहाँ पर देख रहे हो आप मैंने फॉन्ट फैमिली यहाँ पर भी दी है, इवन मैंने पर्पल के अंदर भी एक फॉन्ट फैमिली दिया है मोनोस्पेस, लेकिन जितने भी पर्पल्स हैं उनके अंदर मुझे फॉन्ट फैमिली मोनोस्पेस नहीं दिख रही है। तो एक्चुअली हो क्या रहा है कि स्टार ने सबसे ऊपर वाली प्रेसिडेंस ले ली है और जितने भी एलिमेंट्स हैं सबके अंदर ये फैंटेसी वाला फॉन्ट आ गया है। इसको ठीक समझने के लिए हम यहाँ पर ओपन कर सकते हैं डेवलपर टूल्स को, तो उसके लिए मैं इसे करूँगा यहाँ पर फुल स्क्रीन। इसके बाद हम राइट क्लिक करेंगे एंड then inspect, और यहाँ पर मैं सेलेक्ट करूँगा अपने पर्पल टूल को, किसी भी पर्पल को चूज़ कर सकता हूँ। मैं सपोज करो इस वाले को चूज़ करता हूँ एंड then हम यहाँ पर नीचे आ सकते हैं और नीचे हम चेक कर सकते हैं कि कौन कौन सा स्टाइल कहाँ कहाँ पर लगा है। तो यहाँ पर ऊपर से लेकर नीचे तक हमारे स्टाइल्स लिस्टेड हैं। जो ऊपर वाले स्टाइल है उनकी ज़्यादा प्रायोरिटी है और नीचे वालों की कम प्रायोरिटी है। तो जो ऊपर लिखा होगा वही माना जाएगा। जैसे मैंने यहाँ पर स्टार लगाया हुआ है फॉन्ट फैमिली फैंटेसी, और नीचे भी एक फॉन्ट फैमिली मोनोस्पेस था, लेकिन ये देख रहे हो ये हट रखा है, ये यहाँ पर स्ट्राइक थ्रू हो रखा है, तो इसकी कम प्रायोरिटी है और स्टार की सबसे ज़्यादा हाई प्रायोरिटी है। इवन आप चाहो तो यहाँ पर अपने खुद के भी स्टाइल्स लिख सकते हो। ये हमारे क्रोम ने ही हमें फीचर दे रखा है, तो यहाँ पर हम चूज़ कर सकते हैं कुछ भी कि let's say font family और मैं यहाँ पर दे देता हूँ कुछ भी, let's say sans serif. तो आप देखोगे कि ये वाला पार्ट मेरा सैंस सेरिफ हो गया, राइट। इसको अगर मैं वापस रिलोड करूँगा तो ये वापस पहले जैसे ही बन जाएगा, लेकिन आपको समझ में आ रहा होगा फ़ायदा क्या है इसका। यहाँ पर हम टेस्टिंग वगैरह के लिए इसे यूज़ कर सकते हैं। तो फॉन्ट फैमिली वापस लगाते हैं एंड then यहाँ पर मैं यूज़ करता हूँ दोबारा से सैंस सेरिफ। तो आप देखोगे ये दोबारा से चेंज हो गया। इवन यहाँ पर एक चेकबॉक्स दे रखा है हर एक प्रॉपर्टी के आगे, तो इसके अंदर आप चेकबॉक्स को डीसेलेक्ट करोगे तो वो प्रॉपर्टी वहाँ से स्ट्राइक थ्रू हो जाएगी, देख रहे हो इस तरीके से। तो ये आपके टेस्टिंग पर्पसेस के लिए आप टेस्ट कर सकते हो डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें। इसको मैं वापस सेलेक्ट करूँगा तो ये वापस सेलेक्ट हो गया, डीसेलेक्ट करूँगा तो डीसेलेक्ट हो गया, लेकिन अगर हम इसे रिलोड करेंगे तो ये वापस पहले जैसे हो जाएगा। तो सेम टाइप की चीज़ आप दूसरी वेबसाइट्स के अंदर भी कर सकते हो, अपने यूट्यूब वगैरह के ऊपर डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट पर जाओ, वहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट एलिमेंट्स को पकड़ो, उनकी प्रॉपर्टीज़ के अंदर आप चेंजेस करके वहीं पर वेबसाइट के अंदर चीज़ों को चेंज कर सकते हो। आप यहाँ पर एक और चीज़ नोटिस कर रहे होगे कि इस पैराग्राफ के अंदर ये सारी सारी CSS कहाँ से आई। तो ये C S S default C S S होती है। तो डिफरेंट डिफरेंट ब्राउजर्स अलग अलग element को अपनी खुद से प्रॉपर्टीज प्रोवाइड कर रहे होते हैं। यहाँ पर लिखा भी हुआ है यूजर एजेंट स्टाइल शीट। तो यूजर एजेंट हमारा गूगल क्रोम है यहाँ पर, तो क्रोम ने अपने आप ही ये वाली प्रॉपर्टी दे रखी है सभी को। इन सब के बारे में पढ़ रहे होंगे कि डिस्प्ले क्या होता है, मार्जिन वगैरह किस तरीके से दिया जाता है एंड सो ऑन। बाकी ये पर्पल class हमने दी थी एंड then body के अंदर फॉन्ट साइज हमने दिया था। ये यहाँ पर ये प्रायोरिटी या स्पेसिफिसिटी को अभी हम ठीक से डिटेल में समझ रहे होंगे पूरे के पूरे कोड के अंदर। इवन कैस्केडिंग स्टाइल शीट किस तरीके से काम करती है, कि कैस्केडिंग का इफेक्ट किस तरीके से ऊपर से लेकर नीचे तक होता है, वो भी अभी हम डिटेल में समझ रहे होंगे। लेकिन अभी फिलहाल कुछ और selectors की भी बात कर लेते हैं। तो हमारे पास दो selectors अभी और बच गए हैं, which are grouping selectors and then nested selector. Grouping की हेल्प से आप लोग डिफरेंट डिफरेंट element को एक साथ ही प्रॉपर्टी दे सकते हो कुछ भी। तो पहले ग्रुपिंग सेलेक्टर की बात करते हैं। इसके अंदर अगर आप लोग चाहते हो, फॉर एग्जांपल आप चाहते हो कि फर्स्ट और सेकंड को मैं रेड बनाना चाहता हूँ, तो फर्स्ट भी रेड बन जाए सेकंड भी रेड बन जाए, तो उसके लिए मैं यहाँ पर ये नहीं लिखूंगा कि second and then colour red, नहीं, इससे मेरा सेकंड तो रेड कलर हो जाएगा, लेकिन मुझे देख रहे हो यहाँ पर कोड रिपीट करना पड़ रहा है। और अगर मेरे यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट और भी प्रॉपर्टीज़ होती तो मुझे वो भी यहाँ पर रिपीट करनी पड़ती। तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं कि मैं यहाँ से इसको हटाऊंगा सेकंड को एंड then मैं यहाँ पर लिख दूंगा, तो कॉमा से सेपरेट करके हम यहाँ पर लिख देंगे सेकंड। तो आप देखोगे कि सेकंड वाले के अंदर भी ये वाली प्रॉपर्टी आ गई है और इसको हम यहाँ से डिलीट कर देते हैं। तो फर्स्ट के अंदर भी सेम प्रॉपर्टीज और सेकंड के अंदर भी सेम प्रॉपर्टी आ गई। तो इस तरीके से हम डिफरेंट चीज़ों को ग्रुप कर सकते हैं। एक और चीज़, इस स्टार को यहाँ पर कमेंट कर देते हैं। कमेंट भी हम यूज़ कर सकते हैं अपने CSS के अंदर। कमेंट होता है CSS के अंदर बैकस्लैश एंड then star और उसके बाद स्टार then backslash, इस तरीके से। इस बैकस्लैश के अंदर जो भी चीज़ आप लिखोगे वो सारा सारा कमेंट हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ से उठा के यहाँ पर कर दिया तो मेरा पूरा का पूरा बॉडी यहाँ पर कमेंट हो चुका है। तो बॉडी के अंदर मैंने जितना भी चीज़ लिखा था वो सब माना नहीं जाएगा। तो आप देख रहे हो यहाँ पर मेरा फॉन्ट साइज थोड़ा कम हो गया। बाकी आपके विजुअल स्टूडियो कोड के अंदर एक शॉर्टकट होता है, उसके लिए आपको करना है क्या है, आपको पूरा सेलेक्ट करना है and then command slash Mac के अंदर और विंडोज़ के अंदर कंट्रोल स्लैश, तो कंट्रोल एंड then slash, इससे अपने आप ये पूरा का पूरा पार्ट कमेंट हो जाएगा। अब नेक्स्ट बात करते हैं नेस्टेड सेलेक्टर के बारे में। नेस्टिंग की हेल्प से आप लोग एक element के अंदर दूसरे element को भी एक्सेस कर सकते हो, ठीक है। तो नेस्टेड एलिमेंट्स को अगर एक्सेस करना है तो उसके लिए हम नेस्टेड सेलेक्टर यूज करते हैं। तो सपोज करो मैं चाहता हूं कि फर्स्ट आर्टिकल के अंदर जो पैराग्राफ है इसका कलर ग्रीन हो जाए, तो अगर मैं इसके लिए यहाँ पर सिंपल ये लिखूंगा ना पी कलर ग्रीन, तो इससे क्या होगा, सारे के सारे पैराग्राफ का कलर ग्रीन हो गया। लेकिन मैं चाहता हूँ नहीं सारे के सारे पैराग्राफ का कलर ग्रीन ना हो, सिर्फ फर्स्ट आर्टिकल के पैराग्राफ का कलर ग्रीन हो। तो उसके लिए मैं यहाँ पे लिखूंगा फर्स्ट एंड then यहाँ पर ग्रेटर देन साइन, ये इस तरीके से, ठीक है, ये greater than sign and then P। तो ये बता रहा है कि फर्स्ट आर्टिकल के अंदर जाओ, पैराग्राफ को ढूंढो और उसके अंदर ये प्रॉपर्टी सेट कर दो। तो इस तरीके से नेस्टिंग हो रही होती है। तो इसने ढूंढा पहले फर्स्ट आर्टिकल को एंड then उसके अंदर ढूंढा इसने पी को। अगर पी की जगह कुछ और होता, सपोज करो फर्स्ट के अंदर हमने दूसरा एक और आर्टिकल बना रखा होता जिसका नाम होता नेस्टेड आर्टिकल, तो उसके अंदर हम इस तरीके से करते हैं नेस्टेड एंड then फिर उसके अंदर हम पी ढूंढ रहे होते हैं। तो ये नेस्टिंग जितनी मर्जी लंबी हो सकती है। एक चीज़ और भी ध्यान रखने वाली बात है कि क्योंकि यहाँ पर मैंने गलत रूल लिखा हुआ है, इसी वजह से ये पूरी की पूरी चीज़ अप्लाई नहीं हुई, ठीक है। तो गलत रूल अगर आप लगाओगे तो वो चीज़ CSS अप्लाई नहीं करेगा। बाकी सारी जगहों पे CSS अभी भी लगेगी, लेकिन गलत रूल को इग्नोर कर दिया जाएगा। तो क्योंकि हैशटैग नेस्टेड करके कुछ है भी नहीं हमारे पास, तो इसलिए ये वाला रूल अप्लाई नहीं हो रहा है। तो मैं इसको हटाता हूँ यहाँ पर। Then first के बाद पी है, इसीलिए इस तरीके से नेस्टिंग अप्लाई हो रही है। तो इस तरीके से हमने सारे के सारे selectors कवर कर लिए हैं, वन टू थ्री फोर। इसके बाद अब कुछ और टॉपिक्स भी बच जाते हैं, which is specificity order. और इसके अंदर काफ़ी बार कंफ्यूजन हो जाती है कि किस सेलेक्टर को ज़्यादा हाई प्रायोरिटी दी जाएगी। बेसिकली जिस भी सेलेक्टर को ज़्यादा हाई प्रायोरिटी दी जाएगी उसी की प्रॉपर्टीज़ को कंसिडर किया जाएगा CSS के अंदर। तो यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है id को ज़्यादा दी जा रही है class से एंड then class को ज़्यादा दी जा रही है element से। तो ये बेसिकली स्पेसिफिसिटी ऑर्डर भी हो गया कि आप लोग कितना स्पेसिफिक बता रहे हो। जब आप लोगों ने सिंपल मेंशन कर दिया पी, तो आप लोग ज़्यादा स्पेसिफिक नहीं हुए, आपने बोल दिया कि जितने भी पैराग्राफ्स हैं उन सब के अंदर ये वाली प्रॉपर्टीज़ लगा दो, तो वहाँ पे सबसे कम स्पेसिफिसिटी है। वहीं पे आप लोगों ने class दे दी पर्पल, तो आप लोगों ने बता दिया कि जिन जिन एलिमेंट्स की class पर्पल है उनके अंदर ये वाली प्रॉपर्टीज़ को सेट कर दो। तो यहाँ पर आप थोड़ा और स्पेसिफिक हो गए। लेकिन अगर आपको और ज़्यादा स्पेसिफिक होना है तो आप यूज़ करते हो id का। तो id आप लोगों ने लगा दी let's say first, तो उससे आप लोग और ज़्यादा स्पेसिफिक हो गए कि जिस element की id है फर्स्ट, सिर्फ उसके अंदर ये वाली चीज़ें लगाओ। तो इसको ठीक से समझने के लिए ज़रा कोड में आते हैं और यहाँ पर थोड़ा प्रैक्टिकल एग्जाम्पल समझते हैं। तो मैं इस फर्स्ट पी को यहाँ से हटा देता हूँ, ठीक है, या फिर इसको हम कर देते हैं कमेंट। एंड then ये हमारा फर्स्ट है, सेकंड है, एंड then हमने class दे रखी है पर्पल। मैं फॉन्ट फैमिली को भी हटा देता हूँ, तो फॉन्ट फैमिली को मैं सेलेक्ट करके then कर दूंगा इसे कमेंट। तो अभी फिलहाल हमारे पास सिर्फ कलर्स हैं, हम सिर्फ कलर्स के अंदर डील कर रहे हैं। आप देख रहे हो कि मेरा जो थर्ड आर्टिकल है इसके अंदर मैंने class दे रखी है पर्पल, इवन मैंने सेकंड आर्टिकल को भी class दे रखी है पर्पल, लेकिन स्टिल ये सेकंड आर्टिकल रेड कलर का हो रखा है। तो यहीं से हमें चीज़ें समझ में आने लगी होंगी कि कैस्केडिंग का फ़र्क नहीं पड़ता है अगर आप लोगों ने स्पेसिफिसिटी हाई दे रखी है। तो यहाँ पर देख रहे हो फर्स्ट और सेकंड इन्होंने कलर रेड पहले लिया है, उसके बाद कलर पर्पल लग रहा है, लेकिन फिर भी क्योंकि हैशटैग की प्रेसिडेंस ज़्यादा होती है इसीलिए ये ज़्यादा स्पेसिफिक है, इसीलिए इसने कलर रेड चूज़ किया है। सिमिलरली अगर मैं यहाँ पे कर दूंगा हैशटैग थर्ड, तो आप देखोगे कि थर्ड भी रेड हो गया है। भले ही मैंने थर्ड को ऊपर लिखा है तो कैस्केडिंग के हिसाब से इसकी प्रेसिडेंस कम होनी चाहिए, लेकिन क्योंकि ये हैशटैग है और हैशटैग की स्पेसिफिसिटी सबसे ज़्यादा हाई है, कि ये एकदम स्पेसिफिक बता रहा है कि थर्ड के ही अंदर ये चीज़ें लगानी है, तो फिर कलर को वो ओवरराइड कर देता है। तो यहाँ पर हमें चीज़ें समझ में आ रही होंगी कि सबसे ज़्यादा हाई प्रायोरिटी होती है हमारी id की, उसके बाद हमारी class की, एंड then third number पे हमारे एलिमेंट्स की। अगर दो सेलेक्टर सेम स्पेसिफिसिटी के हैं तो उसके अंदर कैस्केडिंग फॉलो होगा। मतलब अगर मैंने यहाँ पे लिखा है फर्स्ट सेकंड थर्ड, उसके बाद मैं यहाँ पर दोबारा से सेकंड लिखता हूँ और यहाँ पर मैं कलर मेंशन कर देता हूँ, let's say yellow, तो यहाँ पर सेकंड का कलर येलो हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर अब कैस्केडिंग के हिसाब से काम हो रहा है। यहाँ पर मैं एक और चीज़ रिपीट करना चाहता हूँ जो वीडियो की शुरुआत में मैंने आपको बताया था कि आईडीज़ का यूज़ हमें कम से कम करना चाहिए CSS के अंदर। CSS के अंदर हमें आईडीज़ नहीं, CSS के अंदर हमें क्लासेस के साथ काम करना चाहिए। id की हेल्प से हम लोग लिंक्स वगैरह बनाते हैं, id की हेल्प से हम लोग Javascript के अंदर कोई element सेलेक्ट करना होता है तब यूज़ कर रहे होते हैं, लेकिन CSS के अंदर हमें यूज़ करना चाहिए क्लासेस का ही। अब इनके अलावा हमारे पास एक सूडो selectors होते हैं, सूडो सेलेक्टर, सूडो एलिमेंट्स। उनकी हेल्प से आप लोग किसी भी element के अंदर डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स को भी सिलेक्ट कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल मैं चाहता हूँ कि ये जो पैराग्राफ है, इन पैराग्राफ के ऊपर जब मैं हवर कर रहा हूँ तब उस वाली स्टेट को सिलेक्ट कर लो। तो मैं चाहता हूँ कि जितने भी पैराग्राफ्स हैं उनके अंदर जब मैं हवर कर रहा हूँ तो पी के बाद मैं लगाऊंगा कोलन, then लिखूंगा मैं हवर, तो ये हमारा सूडो सेलेक्टर हो गया और इसके अंदर मैं हवर स्टेट को एक्सेस कर सकता हूँ। तो इसके अंदर मैं करना चाहता हूँ इसका let's say font family monospace. तो आप देखोगे कि जितने भी हमारे पास पैराग्राफ है इनके ऊपर जब मैं हवर करूँगा तो ये चेंज हो जाएंगे। देख रहे हो, सिर्फ पैराग्राफ चेंज हो रहे हैं। जितने भी पैराग्राफ है इनके ऊपर जैसे ही आप हवर करोगे तो इनकी वो वाली स्टेट आ जा रही है जो हवर करने पे हमने स्टेट दे रखी है। ये सारे के सारे हम बाद में डिटेल में पढ़ रहे होंगे। आपने कई बार देखा होगा कुछ वेबसाइट के ऊपर जब आप किसी बटन पर हवर करते हो तो वो बटन थोड़ा डिफरेंट बिहेव करता है, मे बी वो थोड़ा जूम इन हो जाता है, जूम आउट हो जाता है, कलर चेंज कर लेता है। वो सारी चीज़ें हो पाती हैं इन सूडो selectors की हेल्प से। तो ये सूडो selectors वगैरह हम बाद में अच्छे से डिटेल में पढ़ रहे होंगे। इसके बाद अब एक टॉपिक और बच जाता है हमारा जो कि है इंपॉर्टेंट। ठीक है, मतलब इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको हमें ज़्यादा यूज़ भी नहीं करना चाहिए, इसका नाम है इंपॉर्टेंट। तो आप लोग एक इंपॉर्टेंट रूल लगा सकते हो, this is use to add more priority to property than normal. तो इसकी हेल्प से आप लोग बोल सकते हो कि ये वाली चीज़ तो पक्का लगाओ ही लगाओ। ठीक है, इसको हमें ज़्यादा यूज़ नहीं करना चाहिए। मैंने यहाँ पर नोट भी लिखा हुआ है, do not use it unless you absolutely have to. तो ये हमें बिल्कुल भी ज़्यादा यूज़ नहीं करना चाहिए, इसका मिसयूज़ तो बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। कई बार लोग इसको स्केप की तरह यूज़ कर लेते हैं, लेकिन मैं आपको बोल रहा हूँ कि इसे हमें ज़्यादा यूज़ नहीं करना चाहिए। इसका मतलब क्या है कि आप लोग बोल सकते हो कि जैसे मैंने एक class बना दी है पर्पल, और मैं चाहता हूँ कि भले ही आपने कुछ भी डिफाइन कर रखा हो, भले ही किसी और हायर प्रेसिडेंस ने कुछ और प्रॉपर्टी सेट कर रखी हो, लेकिन मैं चाहता हूँ कि नहीं, ये पर्पल तो पक्का ही दिखे। तो उसके लिए मैं लगाऊंगा एक्सक्लेमेशन मार्क एंड then लिखूंगा इंपॉर्टेंट। तो आप देखोगे कि ये class पर्पल अपने आप ही लग गया है। ठीक है, ये class पर्पल अपने आप ही लग गया है। मैं यहाँ से इस हवर वाले को कमेंट कर देता हूँ।
तो ये हो गया बेसिकली इंपॉर्टेंट। लेकिन मैं अगेन बोल रहा हूँ कि ये आपको ज़्यादा यूज़ नहीं करना चाहिए, एक्चुअली बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना चाहिए इंपॉर्टेंट को। तो आ, ये बस मैंने आपको बता दिया है। इसका हम बहुत ही कम केसेस में यूज़ कर रहे होते हैं। फॉर एग्जांपल सपोज करो किसी डिव के अंदर आपने बटन डाल दिया है और उस डिव को आपने कुछ प्रॉपर्टी दे दी है जिसकी वजह से वो बटन भी चेंज हो जा रहा है, राइट। बटन के अंदर कुछ अलग चेंजेस आ जा रहे हैं। हम चाहते हैं कि नहीं, पूरी वेबसाइट के अंदर जो बटन्स हैं वो सेम तरीके से बिहेव करें, सेम तरीके से ही दिखें। तो उसके अंदर आप लोग लगा रहे होते हैं इंपॉर्टेंट को, सो that button हमेशा वैसे का वैसा ही दिखे, कभी भी चाहे कुछ भी चेंजेस हो रहे हो बटन चेंज ना हो, वहाँ पर यूज़ कर रहे होते हैं। लेकिन वहाँ पर भी हम लोग क्लासेस को ठीक से लगा के या फिर अपनी CSS को और मॉडिफाई करके उन चीज़ों से बच सकते हैं। तो इसका यूज़ हमें तभी करना चाहिए when we absolutely need to, ठीक है। यहाँ पर वही नोट लिखा हुआ है, do not use it unless you absolutely have to, alright. तो ये हम ज़्यादा यूज़ नहीं करेंगे, मैं इसको हटा ही देता हूँ यहाँ से। और इसके साथ ही ये येलो भी मैं यहाँ से हटा देता हूँ क्योंकि ये समझ में आ नहीं रहा है, तो इसको हम कर देते हैं colour let's say blue, alright. तो ये थे हमारे selectors in H T M L. आज हमने बात की इनके बारे में। मोर इंपॉर्टेंटली हमने बात की स्पेसिफिसिटी ऑर्डर के बारे में। इसको हमेशा याद रखना है कि I D is greater than class is greater than element. इसको याद करने के लिए एक और एक हिंट है which is ice. Ice को याद रखोगे तो id class element. इसके अलावा हमने बात की कि id और class के अंदर क्या क्या प्रॉपर्टीज होती हैं, और साथ ही साथ हमने डिफरेंट टाइप ऑफ selectors देखे आज की वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे कलर्स के बारे में कि आप लोग डिफरेंट डिफरेंट element के अंदर कलर्स की प्रॉपर्टी को कैसे चेंज कर सकते हो, कलर के अंदर डिफरेंट डिफरेंट क्या क्या वैल्यूज होती हैं।